तो आगते हैं आप सभी का फैसो टिला फैंटिला में आई होग आपको पिछली रेश्पी पसंद आ रहे होंगी समसीजन में बहुत अच्छे मैंगो आते हैं और अलग-अलग वेराइटी के मैंगो आते हैं तो आज हम बनाएंगे इन चीजों से हट के कुछ mango फिरनी फिरनी में कई लोग चावल के आटे का यूज़ कर लेते हैं लेकिन यहां हम चावल के आटे का यूज़ ना करके हम चावल को भीङो की बनाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं हम बनाना mango फिरनी सबसे पहले हम लेते हैं चावल यहां पर मैं ढाई चम्मत चावल ले रही हूँ दूद के हिसाब से ही आपको चावल लेना है और चावल को हमें सोक करना है तो इसके पहले हम इसे धो लेते हैं तो यहां पर मैं थोड़ा जल्दी के हिसाब से बना रही हूँ और बहुत हाथ से मसल के चावल को नहीं धोना है, चम्मस से करके हम दो बार इसका उपर का कछड़ा निकाल देते हैं धो करके और फिर इसमें थोड़ा गरम पानी डाल करके रख देते हैं, यह थोड़ा ज्यादा लग रहा है, थोड़ा सा कम कर देते हैं क्योंकि जब हम इसे पीसेंगे तो हम इसी पानी सहेती से पीस लेंगे तो देखे थोड़ा कम कर दिया मैंने इसे भिंगो दिया है लगबग 20 मिनट के लिए अब हम लेते हैं आम आम जो है ये वाला 350 ग्राम के लगबग है आप अगर छोटे हैं तो दो भी ले सकते हैं तो इस इसे हमने अच्छे से दो लिया है और फिर हम इनका चाकू की सहयता से बहुत अच्छे से छिलका उतार लेंगे और फिर इसे चोटे-चोटे पीस में कट करके हम इसे करेंगे ग्राइंड हमें इनका पल्प तयार करना है तो देखे इस तरह से हमने पल्प तयार कर लिया है और हम हम इसे बरतन में एक निकाल लेंगे यह हमारी primary preparation है जो ready हो गई है आम जितना मीठा होगा खुसबुदार होगा जितना अच्छा color वाला होगा आपकी जो फिरनी होगी वो उतनी ही colorful बनेगी और बहुत अच्छी लगेगी हमें देखने में भी टेस्ट के साथ अब हम ले रहे हैं दूद यह 750 ml दूद है इसे हम डालेंगे एक कडाही में और गर्म करेंगे दूद को पूरा दूद हमने डाल लिया ध्यान ये रखेंगे जो भी हम कडाही यूज कर रहे हैं या जो भी हम गंजी या पतीली जिसमें भी बना रहे हैं थोड़ा मोटे तले का क्योंकि जब फिरनी बनाते हैं और चावल डालते हैं तो यह नीचे लगने ना लगे इसलिए हमें मोटे तले का ही लेना है तो देखे दूद को हम धीमी आज में गरम कर रहे हैं क्योंकि चावल भी हमने सोक करने रखे हैं जो 20 मिनट होने हैं देखे हमारा दूद गर्म होने लगा है 20 मिनट लगभग हो चुके हैं और चावल हमारे सोक हो गया है तो पानी सहेद हम ग्राइंडर में अपने जार में हमने ट्रांस्पर कर लिया है अब हम इसे ग्राइंड करेंगे तो जब हम इसे पीसते हैं तो हमें पेस्ट नहीं बनाना है हम इसे दरदरा पीसेंगे क्योंकि इसे अब हमें दूद में पकाना है अगर एकदम बारीक हम पीस लेते हैं तो फिर हमारी फिर्णी उतनी अच्छी नहीं बनती है और ये जो चावल होता है वो लेई की तरह चिपकने लगता है तो देखे इस तरह से हमें थोड़ा दरदरा ही पीसना है तो ध्यान से पीसे और इसे हमने निकाल लिया है एक दूसरे बरतन में दूद हमारा देखे बॉइल होने लगा है अब हम इसमें जो हमने चावल पीसके रखा था धीरे धीरे डालते जाएंगे और दूसरी तरफ चम्मस से हम इसे चलाते जाएंगे ध्यान रखें जब चावल इसमें डाल रहे हैं आप पिसा हुआ तो कंटिनिवेसली हमें इसे चलाना है और फ्लेम जो है वो हमें बिलकुल लोही रखनी है और पढ़ियां से हम एकदम कॉर्णर से चलाएंगे देखें अभी कितना पतला दिख रहा है और पकने के बाद देखेगा आठ से दस मिनट हुए हैं इसे पकते हुए देखें पूरी मलाई बनने लगी है कॉर्णर में चावल हमारा थोड़ा थोड़ा ट्रांस्परेंट दिखने लगा है तब तक हमें पकाना है जब तक कि चावल जो है वो पूरी तरह से ट्रांस्परेंट ना दिखे और सम्तिंग लाइक ये खीर की तरह ही बनता है देखें कितना अच्छा दिख रहा है चमच में ही समच में आ रहा है हमें कि हमारी जो इसकी खीर है पहले फिरनी की वो रेडी हो गई है चाहें तो आप इसे हाथ से भी टच करके देख सकते हैं कि चावल हमारे पके हैं या नहीं पके हैं इसलिए हमने इसे दरदरा पीशा था देखे कितना बढ़ियां दिख रहा है ये हर दाना चावल का जो छोटा छोटा टुकड़ा है वो अलग ही हमें दिख रहा है इस तरह से हमने उंगलियों में ले करके देख लिया चावल हमारे पूरी तरह पक चुके हैं अगर आपको लगता है कि अभी नहीं पके है तो इन्हें थोड़ा और करें देखे कॉर्णर में इस तरह से पूरी मलाई जमने लगती तो मलाई को भी हम ट्रांसपर करते जाते हैं बीच में और अब हम इसमें एड करेंगे शुगर यहां पर जितना आपने चावल लिया था उसका डबल लेंगे लेकिन मैं यहां पर चार चमच मैंने डाल दी है मैं पाँच वा चमच नहीं डाल रही हूं क्योंकि आम जो है वो बहुत ही मीठे आम है यह तो आम एक बार आप जरूर टेस्ट कर लें अगर कम मीठे आम है तो शुगर आप उसका डबल डाल दे जैसे धाई चमच चावल था तो पाँच चमच मैंने डाल दिया सक्कर पूरी तरह से इसमें मिक्स हो गई है अब हम गैस को बंद कर देंगे और हम इसमें हम एड करेंगे मैंगो पल्प थोड़ा ठंडा होने के बाद ही हमने एड किया है दो मिनट इसे हमने ऐसे ही छोड़ दिया और इसे अच्छी तरह से चला करके मिक्स कर लेंगे देखे कितना बढ़िया कलर एकदम फिरनी का चेंज हो रहा है ऐसा लग रहा है जैसे हम रबडी बना रहे हैं या कस्टर बना रहे हैं पर यह है हमारी फिरनी देखे रेडी हो गई है अब हम इसे ट्रांसफर करते हैं तो रेडी है हमारी फिरनी और हम इसे ठंडा करके खाएंगे तो जब हम इसे निकाल लेंगे किसी पॉट में बरतन में सर्विंग बावल में तो हम इसे आधा घंटे से लेकर एक घंटे के लिए फ्रीज में रखतेंगे फ्रीज में रखने से हमारी फिरनी सेट भी हो जाती जो बहुत ही टेस्टी लगती है आइस क्रीम रबडी को फेल करती है ये मैंगो फिर्नी अब हम इसे गार्निस करेंगे पिस्ते के साथ में रोज पैटल के साथ में आप इसमें बादाम या मन्चाहे ड्राइफ रूट्स डाल सकते हैं एक घंटे हो गए हैं फ्रिज में मैंने रखी थी फ्रिज से मैंने निकाल ली और देखिए कितनी बढ़िया मैंगो फिर्नी दिख रही है एकदम ठंडी और अलग टेस्ट है आइस क्रीम से तो जरूर आप बनाएं पसंद आएगी सबको और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है आपको ये टेस्टी लगती है बनाने के बाद तो वीडियो को जरूर एक बार लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हम एक अलग नई रेसिपी के साथ में तब तक इस्टे होम इस्टे सेफ टेक प्रिकॉशन